Hello Everyone, Welcome to Dream Shikcha, I am Nikhil Pandey, हाज मैं आपके भी Childhood Development and Pedagogy MCQ Series का Part 5 लेके आया हूँ, जो कि आपके आने वाले सभी Teaching Exam के लिए helpful होगा, So guys, अगर आपने इसके पहले के Part नहीं देखे हों, तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेर करें, और अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आँगे और ऐसे वीडियो मिलते रहे हैं, So guys, starting with the motivation of the day, स्वामी विबेका नंजी ने कहा है, उठो, जागो, बढ़ो, और तब तक मत रुको, जब तक की लक्ष न प्राप्त हो जाए, So guys, अगर भी तक अगर आपने उठे नहीं हैं, जागे नहीं हैं, अपने लक्ष के लिए नहीं काम कर रहे हैं, आप बढ़ नहीं रहे हैं, तो guys, शुरू हो जाएए, चलना सुरू कर दीजिए, फिर दीरे दोडना सुरू कर दीजिए, तभी आप अपने टीचिंग एग्जाम के लक्ष को प्राप्त कर पाएंगे, So guys, starting with the last homework question, हमने last slide में आपको एक homework दिया था, उस question को पहले solve करते हैं, the two main motivation categories of needs are dash, अवशक्ता की दो प्रमुख प्रेरक्षेनिया dash हैं, तो क्या होती हैं, इसका answer होगा intrinsic and extrinsic, actually, antric or by, actually क्या होता, जो motivation हैं हमारे अंदर से भी आता है, और कई बार हम दूसरों को देखकर भी motivate होते हैं, इसलिए इसका answer होगा intrinsic and extrinsic, चलते हैं, first question of the day की तरह, one of the symptoms of dyspraxia is, dyspraxia के लक्षणों में से एक है, पहला option है, problem in understanding spelling, वर्तिनी समझने में समझ्या, problem in doing mathematical calculation, गरतिय गरना करने में समझ्या, problem in holding a pen and writing, एक कलम पकड़ने और लिखने में समझ्या, problem in the ascent of a language, भासा के उच्चारण में समझ्या, चलिए, हम dyspraxia को समझ्या होता क्या है, dyspraxia क्या होता है, कि brain की condition ऐसी हो जाती है, कि हमारी body के movement और coordination में क्या होती है, समझ्या होनी लगती है, कि हम उसके कारण कोई भी activities perform नहीं कर पाते हैं, तो इसका answer होगा third, क्यों होगा, क्योंकि हम से, हमको हमारा brain इस तरीके से coordinate नहीं कर पा रहा है, या respond नहीं कर पा रहा है, कि हम अपने हाथ में pen को hold कर पाएं, और lick पाएं, है ना, तो option क्या होगा, third होगा, चलते हैं next question की तरह, material fall later, reterval is stored in the desk, बात की पुनरप्राप्ती के लिए समागरी को desk में संग्रहित किया जाता है, तो हम किसी भी information को store करते हैं, ताकि हम बाद में उसे जान सकें, या फिर से उस information को process कर पाएं, तो उसको हम long term memory में store करते हैं, या दीरकालिक इसमनती में उसको रखते हैं, ताकि हमको वो information, जब हमको जगोद पढ़े तो दुबारा मिल सकें, तो क्या होगा, answer long term memory, चलते हैं third question की तरह, which of the following is a technique used to address stuttering, निन्नमेश से कौन सी एक तक्नीक है, जिसका उप्योग हकलाना, हकलाना मतलब क्या होता है, रुक रुक कर बोलने को address करने के लिए, किया जाता है, अब जैसे हमको अगर हकलाने की समस्या है, तो इसका solution क्या है, इसके लिए डॉक्टर के पास अगर आप जाते हैं, तो therapy बताते हैं, कि आप धीरे बोलने की कोसिस करें, इसलो यूर स्पीड ऑफ स्पीकिंग, है न, ताकि आप क्या होगा, धीरे धीरे जो हकलाना है, वो आपका कम हो सकता है, है न, तो इसका answer क्या होगा, लंबा बासर देना, प्रोलॉंग्ड इस्पीच, जाकि आप जब रुक रुक कर, धीरे धीरे बोलेंगे, लंबा बोलेंगे, तो आप क्या जो हकलाना है, वो धीरे धीरे क्या होगा, कम हो जाएगा, तो इसका answer होगा, प्रोलॉंग्ड इस्पीच, चलते हैं, नेस्ट कोस्टन की तरफ, दा एन्रिच्मेंट ऑफ एन्वाइरमेंट, बोल सकते हैं, जन्मजाच शमता, प्रोब्लम समस्याई, हरिडिटी, अनुवान सिक्ता, एंड इंटेलिजेंस, बुद्धी, तो हम बात कर रहे हैं, जीवन के प्रारंबिक वर्सों में, वाता वरण और अनुभाव की, तो ये किस से आता है, ये आएगा आपके innate potential से, तो innate potential क्या होता है, इंगलिज में बूल सकते हैं, innate potential is something that exists within each of us, जिससे हम natural connection बना पाते हैं, अपनी reality से, universe से, अपने लोगों से, और अपने आप से, तो ये innate potential होता है, या बूल सकते हैं, जन्मजाच शमता होती है, जो सब के अंदर exist करती है, समय अंतर नहित होती है, जिससे हम अच्छे experience या बुरे experience या environment से, ज़्यादा घुल मिल पाते हैं, और अपनी life में आगे आगे उस experience के साथ, सीख पाते हैं, चलते हैं next question की तरफ, achievement in school is most closely related to death, विद्याले में उपलबदी, death से सबसे अधिक निकता से संबंदित है, the attitude of parents, माता पिता के बेहार, the conduct of student छात्रों का आच्छन, the interaction of peer गो साथी समू की बातचीत, the quality of teacher, सिक्छकों की गुडवत्ता, तो जो इसकूल में जो achievement है, वो सबसे ज़्यादा relate करती है, वो करती है, the quality of teacher, ताकि आप अच्छे से विध्याले में कुछ उपलब्द कर पाए, या इसकूल में अच्छी achievement पा सकें, चलते हैं, next question की तरफ, constructivism, does not acknowledge the value of knowledge that is, निर्माणवाद ग्यान के मूल को सिकार नहीं करता, जो निम्न है, पहला option है, personal, व्यक्तित्व, subjective, व्यक्तिप परक, third option है, universal, शार्व भॉमेक, और fourth option है, individual, व्यक्ति, गत, तो constructivism की जब बात करते हों, आप तो आप क्या करते हो, actively अपने knowledge को क्या करते हो, construct करते हो, participate करते हो, जो ची आप देखते हो, करते हो, जब आपस में discussion करते हो, जब आपके अंदर वो जो actively participate करके, जो आपको ग्यान प्राप्त होता है, वो होता है, construct करना knowledge को, तो इसमें जो answer जो गलत होगा, वो universal, आप किसी भी universal चीज को नहीं मानेंगे, जब तक कि आप स्वेम अनुभाव ना कर लें, या स्वेम उस चीज को experience ना कर लें, या perform ना कर लें, तो इसका answer होगा universal, बाकि सारी चीजें आप अपने परस पर तालमेल, या लोगों से ideas लेके, अपनी सोच बनाके सीख पाते हैं, ठीक है, चलते हैं next question की तरब, अजनवियों कब है, जो बच्चे विक्सित करते हैं, डैस के कारण होता है, तो यह होता है, ओप्रेंट कंडीशनिंग के कारण, दूसरा, साइन लेर्निंग के कारण, संकेत अधिकम, तीसरा option है, क्लासिकल कंडीशनिंग, चिर्प्रतिष्टित, प्रानु कूलन, इंसाइट लेर्निंग, अंताद्रष्टिय अधिगम, तो जो fear of stranger, हमको जो अजनबियों का जो भै बना रहता है, उसका रीजन होता है, क्लासिकल कंडीशनिंग, यह क्या होता, एक्चल में क्लासिकल कंडीशनिग क्या होता है, इससे क्या होता है हमारे behavior में क्या होता है कुछ पुराने experience की तोर पर modification हो जाता है अगर उसका जो experience है वो खराब रहा होगा उसे कुछ बच्चों ने पहले बहुत डराया होगा तो वो हमेशा दूसरों से क्या होगा डरेगा उसे हमेशा अजनवियों से भै रहेगा तो यह part किसका है classical conditioning का ठीक है ना चेर प्रतिष्टित प्रानु कूलन इसलिए इसका answer होगा चेर प्रतिष्टित प्रानु कूलन और इसकी बात कौन करता है तो इवान परलव जी करते है ठीक है चलते हैं next question की तरफ दा इनहेरेंट अबिलिटीज अब दा चाइल्ड शुड़ बी डैस वाइल डिजाइनिंग दा क्यूरीकिलम तो जब डिजाइन करते हैं समय बच्चों की अंतर नहित छमताओं को डैस किया चाहिए तो हम प्रतेग बच्चे की अंतर नहित छमताओं जो होते हैं उन सब को क्या रखते हैं ध्यान में रखके अपना क्यूरीकिलम डिजाइन करते हैं हर तरीके की अक्टिविटीज डिजाइन करते हैं ताकि हर तरीके के बच्चे को हम उसकी छमता उसकी ability के अनुसार हम उसको पढ़ा सकें या उसकी problem को consider कर सकें ठीक है चलते हैं next question की तरफ According to erection, role confusion occurs if the death is not established. Erection के अनुसार यदि death तापित नहीं होता है तो भूमिका में भ्रहम होता है तो answer होगा identity ये बात हो रही है role confusion Role confusion होता कब है जब आपको आपकी भूमिका का पता कब नहीं होता है जब आप 12 से 19 वर्स की अम के period में होते हैं Adlo scene की अवस्था में होते हैं उस समय क्या होता है आपके साथ identity अगर आपको properly नहीं मिल पाती है तो आप क्या होगे आप अपने जो development है उसमें थोड़ी से पीछे हो जाएंगे और अगर आपको अपनी पहचान मिल जाती है तो आप अपना development अच्छे से कर पाएंगे तो ये जो role confusion का जो concept है वो identity के time पे आता है ये 12 से 19 वर्स की उमर में निकलता है चलते हैं next question की तरफ DAS has developed a socio-cultural approach to cognitive development DAS ने संग्यानात्मक विकास के लिए एक समाजिक सांस्क्रितिक द्रष्टी कोंड विक्सित किया है फहला option है जेरोम ब्रूनर दूसरा option है कोलव तीसरा option है जीन प्याजे और चौंथा option है लिव वाइगोट्सकी तो होता क्या है कि जब बात आजाती है social-cultural approach कभी भी समाजिक परिवेस या समाजिक सांस्क्रितिक की बात आजाती है तो उसमें कौन आजाते हैं वागोट्सकी जी आजाते हैं तो यह समाजिक की बात कौन करता है या सांस्क्रितिक की बात वागोट्सकी जी करते हैं तो आप बिना किसी option को देखे हमेशा जब भी समाजिक बात हो बगुत्सी जी को लगा सकते हैं आज के लिए इतना ही एक question मैं आपके homework के लिए देखे जा रहा हूँ Child developments refers to बाल विकास निमने में से संबंदित है quantitative changes only केवल मतरात्मक परिवर्तन qualitative changes only केवल गुडात्मक परिवर्तन qualitative changes corresponding to quantitative changes qualitative changes गुडात्मक परिवर्तन मतरात्मक परिवर्तनों के अनुरूप होते हैं qualitative changes independent of quantitative changes गुडात्मक परिवर्तन मतरात्मक परिवर्तनों से स्वेतन्त रहें so guys आप मुझे इसका answer comment करकर दें फिर हम इसका सही answer next slide या next part में discuss करेंगे so guys आज के लिए इतना ही अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करें और अपने दूस्तों के साथ share करें चलिए तो thank you